Hello everyone, welcome to abhipedia powered by abhimanu IAS. Abhimanyu IAS का ऑनलाइन पोर्टल है abhipedia. आज की इस वीडियो के अंदर मैं अपने ऑनलाइन पोर्टल, जब आप किसी भी पर्टिकुलर कोर्स को रजिस्टर करते हो तो उस टाइम पे आपका एक डैशबोर्ड जनरेट हो जाता है, मींस एक स्टूडेंट डैशबोर्ड जनरेट हो जाता है। तो आज की इस वीडियो के अंदर उस स्टूडेंट डैशबोर्ड को ही हम डिस्कस करेंगे, सो that कि आपको प्रॉपर जो भी कंटेंट जिसके लिए भी आप पे कर रहे हो उस पर्टिकुलर कंटेंट को आप एसेस कर सको। ओके, तो यहाँ पे देखिए, जब भी आप पर्टिकुलर, पर्टिकुलर कंटेंट को एसेस करना चाहते हैं, in that case first of all you have to go in the website. Okay, तो वेबसाइट का अपना जो पेज है that is abhipedia dot abhimanyu dot com. Okay, जब आप abhipedia dot abhimanyu dot com पे जाते हैं, in that case this will be appear. अब उसके बाद में अगर आपको डिटेल चेक करनी है then you can explore the website. Now the second thing कि आपको अपना डैशबोर्ड चेक करना है, तो उस पर्टिकुलर डैशबोर्ड पे कौन सा कोर्स आपको कहाँ पे अवेलेबल हो रहा है, किस पर्टिकुलर टेस्ट को आप कैसे चेक कर सकते हो, तो वो कैसे देखेंगे, तो उसके लिए यहाँ पे आप देख सकते हो there are three parallel lines, you will click here. Okay, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो उसके बाद में यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है student dashboard. Okay, you will go at student dashboard. जब आप स्टूडेंट डैशबोर्ड पे जाते हो तो यहाँ पे ये आपका डैशबोर्ड आपको अवेलेबल हो गया है। अब इस स्टूडेंट डैशबोर्ड पे क्या-क्या अवेलेबिलिटी है, the availability of all the courses you registered. If you are registered in any complete course और module, in that case these are my courses. Okay, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो अलग-अलग कोर्सेज अवेलेबल है जिसके अंडर भी आपने रजिस्टर किया हुआ है। अगर आपने किसी टेस्ट सीरीज के अंडर रजिस्टर किया हुआ है, इन that case यहाँ पे आप नीचे देख सकते हैं these are the test series, my test series. Okay, अगर आपने किसी माइक्रो कोर्स के अंदर और किसी पर्टिकुलर टॉपिक के लिए रजिस्टर किया हुआ है, फॉर एग्जांपल आप कहते हो कि मैंने नंबर सिस्टम लिया हुआ है, या फिर आपने पाई चार्ट लिया हुआ है, एवरेज, पजल्स, कोई भी पर्टिकुलर टॉपिक है, इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन, पॉलिटी, किसी भी पर्टिकुलर टॉपिक को अगर आपने रजिस्टर किया हुआ है तो वो आपके microcourses के अंदर आपको मिलेंगे। My subscription, my microcourses. अगर आपने कंप्लीट सब्सक्रिप्शन ली हुई है, in that case again that will be available in my subscription microcourses. Okay, अब यहाँ पे आप देख सकते हो ये हो गया आपके सारे कोर्सेज, देन स्ट्रेटजी वीडियो, जो सारा कुछ आपको यहाँ पे अवेलेबल। दूसरा है आपका प्रोफाइल। यहीं पे ही जब आप स्टूडेंट डैशबोर्ड पे जाते हो तो वहीं पे आपका प्रोफाइल दिखाई दे रहा है। आपका एक पर्टिकुलर रोल नंबर है, this is your roll number, name, email, this is your profile picture, then mobile number, सारा यहाँ पे अवेलेबिलिटी है। You can, uh, set your password also कि हाँ जब भी आपने अपने डैशबोर्ड पे जाना है तो आपका पासवर्ड यहाँ से सेट कर सकते हो, एडिट प्रोफाइल कर सकते हो आप। हाँ, एक और इम्पोर्टेंट थिंग कि आपका जो प्रोफाइल है वो करेक्ट होना चाहिए, बिकॉज अगर आपका कोई भी नेक्स्ट लेक्चर शेड्यूल है या फिर आपकी कोई टेस्ट शेड्यूल है, इन दैट केस आपके पास में उसकी ईमेल आएगी और ईमेल कब आपको मिलेगी, अगर आपका ईमेल आईडी सही है। सेम वे आपका फ़ोन नंबर भी करेक्ट होना चाहिए। ओके, तो आपके प्रोफाइल को आप अपडेट कर सकते हो। यहाँ पे जो भी टेस्ट वगैरह, क्लास टेस्ट, एमसीक्यू सारा कुछ यहाँ पे अवेलेबल। ओके, अब हम जो इम्पोर्टेंट थिंग है जिसके अंदर स्टूडेंट को मेनली प्रॉब्लम आ रही है कि मैम टेस्ट लॉग्स के अंदर जाके हम अपने टेस्ट को रिव्यू कर सकते हैं, क्या हम मल्टीपल टाइम्स किसी भी पर्टिकुलर टेस्ट को अटेम्प्ट कर सकते हैं? तो यहाँ पे मैं आपको बताती हूँ। जैसे फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे अपने पास में ये टेस्ट सीरीज है। ओके, इस टेस्ट सीरीज के अंदर हमने जाना है तो उसके लिए क्या करोगे आप, गो टू कोर्स करेंगे। ओके, गो टू कोर्स करेंगे। अब यहाँ पे जैसे ये अपने पास में टेस्ट सीरीज आ गई है, इस पर्टिकुलर टेस्ट सीरीज को जब आप अटेम्प्ट करते हो, स्टार्ट कर दिया टेस्ट लॉग में यहाँ पे आप लोगों को बता रही हूँ कि हाँ जी आप टेस्ट लॉग के ऊपर कैसे जाओगे। अब देखिए यहाँ से आप टेस्ट सीरीज को चेक करें, स्टार्ट टेस्ट। ओके, यहाँ से आपके पास में टेस्ट अवेलेबल हो गया। जैसे यहाँ पे हमारे पास में जो कंप्लीट प्रीवियस ईयर का यहाँ पे टेस्ट सीरीज हमने ली हुई है, तो वहां से देखिए आपको टेस्ट अवेलेबल हो गया। अब आपने उस टेस्ट को आगे डन। जैसे यहाँ पे फॉर एग्जांपल कुछ क्वेश्चंस करते हैं attempt, next, full next paragraph is available, next जैसे हमने किया नेक्स्ट, ऐसे हम कुछ क्वेश्चंस को अभी अटेम्प्ट कर लेते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे ये हो गया, ओके, जैसे कुछ क्वेश्चंस आप यहाँ पे जैसे अटेम्प्ट कर रहे हो, तो इस तरह से जो भी आपके पास में क्वेश्चंस हैं उनको अटेम्प्ट करने के बाद में आपने उसको टेस्ट को जैसे सबमिट कर दिया, यहाँ पे आप सबमिट कर देंगे। आफ्टर सबमिशन यहाँ पे आपने अपना फीडबैक फिल किया, जैसा भी आपको आपका टेस्ट के लिए फीडबैक है, you will enter your feedback, okay, and then view result. जब व्यू रिजल्ट करते हो तो यहाँ पे आपके पास में अवेलेबिलिटी आ रही है कि आपने कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट करे थे, कितने आपके करेक्ट हैं, कितने रोंग हैं, कितने स्किप हुए हैं, टोटल आपके कितने मार्क्स हैं, सारा यहाँ पे अवेलेबल हो गया। रिव्यू आंसर, जब आप रिव्यू आंसर पे जाते हो तो यहाँ से आपके पास में रिव्यू मिल जाएगा।
यस, ये आ गया आपके पास में रिव्यू। ओके, तो ये रिव्यू कहाँ पे मिला आपको? माई टेस्ट लॉग्स के अंदर मिला है। अब यहाँ पे ये था आपका, तो ये यहाँ पे आप गए रिव्यू, ओके, रिव्यू पे आप जाएंगे and here you can see कि आपका पूरे का पूरा टेस्ट का ऑनलाइन रिव्यू अवेलेबल हो रहा है। This is loading, yes, यहाँ पे आप देख सकते हो। यस, पर्टिकुलर क्वेश्चन है, उसके ऑप्शंस, करेक्ट आंसर ये है, उसकी एक्सप्लेनेशन, ठीक है। सेम नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया यहाँ पे, ठीक है, उसका आंसर, देन उसकी एक्सप्लेनेशन। इस तरह से सारा टेस्ट यहाँ पे आपके पास में अवेलेबल है। अब उस टाइम पे तो मिल जाता है स्टूडेंट्स को, किसी को जैसे जो प्रॉब्लम आ रही है काफ़ी स्टूडेंट्स को, वो कहाँ पे आ रही है कि अब ये जो टेस्ट लॉग्स है ये हमें कहाँ पे मिलता है। तो जब यहाँ पे हम अपने डैशबोर्ड पे जाते हैं तो यहाँ पे आप देखिए ये आ रहा है my test log, my test logs, okay. तो ये यहाँ पे बेटा देखिए, यहाँ पे माई टेस्ट लॉग, तो ये टेस्ट लॉग यहाँ पे मिल जाएंगे। अब कुछ स्टूडेंट्स ने क्या कर रखा है, जो डायरेक्ट टेस्ट सीरीज परचेज कर रखी है उस केस के अंदर तो आपको टेस्ट लॉग के अंदर टेस्ट मिल जाएंगे, but we have two other types test also. क्या, एक तो जो लेक्चर के साथ में टेस्ट अवेलेबल होता है, एक पर्टिकुलर लेक्चर के साथ में जो टेस्ट है वो उसका आपको रिव्यू देखना है, उसका टेस्ट लॉग चेक करना है। दूसरा जो माइक्रो वर्सेस का जो टेस्ट है उनका, तो अभी microcourses वाले टेस्ट का भी अगर हम यहाँ पे देखें तो यहाँ पे देखिए, अगर हम देखते हैं यहाँ पे आ रहा है main test log, my subject topic test logs. अगर आपने कोई पर्टिकुलर टॉपिक लिया हुआ है तो उसका टेस्ट लॉग आपको यहाँ पे दिखाई देगा, ओके, जैसे ये हो गया। एक बार दोबारा इसका भी मैं डिटेल में बताती हूँ आपको। देखो जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे इसको मैं अभी बंद कर रही हूँ, यस, हम यहाँ पे थे अपने डैशबोर्ड पे, हम अपने डैशबोर्ड पे थे। अब देखो जब स्टूडेंट डैशबोर्ड पे मान लीजिए आपने एक पर्टिकुलर टॉपिक यहाँ पे लिया हुआ है, फॉर एग्जांपल हमने यहाँ पे पाई चार्ट लिया हुआ है, okay, you will go to course. अब जब आपने पाई चार्ट लिया है तो पाई चार्ट के अंदर आपको क्या क्या मिला होगा, उसके पर्टिकुलर लेक्चर्स आपको मिले होंगे, ठीक है। अब एक तो ये लो लेक्चर है, लेक्चर के साथ में टेस्ट अटैच है, एक तो लेक्चर के साथ में टेस्ट अटैच है, ठीक है। और दूसरा जो हमने एमसीक्यू प्रैक्टिस क्वेश्चंस लिए हुए हैं, these are also available in the form of test. तो इनका भी अगर आपने टेस्ट लॉग चेक करना है, अपने कंप्लीट सॉल्यूशन देखने हैं हर एक क्वेश्चन के, इन दैट केस देखिए पहले ऑनलाइन टेस्ट एक अटेम्प्ट कर लेते हैं हम। यहाँ पे लेक्चर का जो टेस्ट है, ये लेक्चर है, लेक्चर के साथ में आप लेक्चर करोगे attend, and after that you will go for the test, view test, okay. ये आपका टेस्ट आ गया है, Yes, this is the test. Start करोगे आप टेस्ट को। टेस्ट को स्टार्ट करने के बाद में ये आपका टेस्ट है, इस पर्टिकुलर टेस्ट को आप अटेम्प्ट करोगे। ओके, जैसे फॉर एग्जांपल अभी हम जल्दी से एक दो देख लेते हैं। मैं विदाउट चेकिंग यहाँ पे आंसर कर रही हूँ, ठीक है। तो आपने क्या करना है, जब भी आप टेस्ट दोगे तो उसको प्रॉपर तरीके से यहाँ पे जैसे आपकी डीआई है उसको चेक करके के अकॉर्डिंग आप दोगे। यहाँ पे हमने सबमिट कर दिया। एक तो ये वाला टेस्ट है आपका, ओके। तो यहाँ पे मैं आपको बता रही हूँ कि जो टेस्ट है, three types of test are there और तीनों के आपको टेस्ट लॉग्स पता होना चाहिए। डन। तो अब यहाँ से आप अपने टेस्ट का रिव्यू ले सकते हो, वन थिंग, ओके। अगर आपको ये चाहिए कि हाँ मुझे अभी रिव्यू नहीं देखना, मुझे थोड़ी देर के बाद में रिव्यू देखना है, तो आप वहाँ से टेस्ट लॉग में जाके अपना रिव्यू देख सकते हो। एक तो ये हो गया आपका टेस्ट, ठीक है। अभी जो सेकंड टेस्ट है, जो दूसरा जो मैं टेस्ट बता रही हूँ कि हाँ जब हम यहाँ पे अपने कोर्स पे जा रहे हैं तो वहाँ पे ही आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन अगर आपने ले रखे हैं, यहाँ पे वेब नोट्स भी आ रहे हैं, वेब नोट्स भी आपको यहीं पे मिलेंगे। देखिए ये आपके वेब नोट्स अवेलेबल हो गए, ठीक है ना, ये सारे वेब नोट्स यहाँ पे अवेलेबल है। दूसरा micro multiple choice questions, okay. तो अब देखिए ये यहाँ पे आपके टेस्ट आ गए। अब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि जो आपने एमसीक्यू प्रैक्टिस टेस्ट लिए हुए हैं उन पर्टिकुलर टेस्ट के अंदर कितने क्वेश्चंस आपको चाहिए, तो यहाँ से आप उसको चेंज कर सकते हो। देखिए जैसे फॉर एग्जांपल मैं कहती हूँ मुझे तो सिर्फ टेन क्वेश्चंस का ही टेस्ट चाहिए, मुझे ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस का टेस्ट चाहिए, मुझे थर्टी क्वेश्चंस का टेस्ट अभी अटेम्प्ट करना है। In that case you will write here. मैं कहती हूँ मुझे टेन क्वेश्चंस का ही एक टेस्ट चाहिए, ओके, टेन क्वेश्चन, then start किया हमने टेस्ट को, and this test is generating of ten questions here. और यहाँ पे आप देख सकते हो आपका टेस्ट हो गया स्टार्ट। और कितने क्वेश्चंस हमने अपने टेस्ट में एंटर किए थे, टेन क्वेश्चंस एंटर किए थे। And here you can see a test of ten questions. Yes, this is your pie chart and these are the question. Okay, अब देखिए अब जो टेस्ट हैं इसको भी आप यहाँ से चेक कर सकते हो। ओके, अब वैसे मान लो मैंने इसको सबमिट करना है, प्रीवियस पे जाना है, अभी हम टेस्ट नहीं डिस्कस कर रहे हैं, हम ही हमने टेस्ट लॉग डिस्कस कर रहे हैं, टेस्ट को सबमिट किया। तो अब देखो तीन तरह की टेस्ट है, एक तो जो हमने टेस्ट सीरीज ली हुई है, दूसरा जो टेस्ट है वो कौन सा है आपका जो लेक्चर के साथ में जो टेस्ट अटैच है, और थर्ड टाइप का टेस्ट कौन सा है कि अगर आपने एमसीक्यू प्रैक्टिस क्वेश्चंस लिए हुए हैं तो उसके लिए आपको टेस्ट की फॉर्म में वो मिल रहे हैं। तो अलग-अलग तरह से यहाँ पे आपको मिल रहे हैं टेस्ट। तो तीनों का आपको पता होना चाहिए कि हाँ जी आपने कैसे का लॉग चेक करना है। यहाँ पे आपके पास में आ गया कि यस आपने तीन क्वेश्चन अटेम्प्ट किए थे, उसमें से दो आपके करेक्ट है, एक आपका रॉन्ग है, जो आपने स्किप किया है वो है ये क्या मार्क्स है। यहाँ से भी आप रिव्यू देख सकते हो। ओके, यस, ये आपका रिव्यू।
अब जो दूसरा जो पॉइंट आ रहा था कि हाँ जी अगर मैंने बाद में चेक करना है तो मैं क्या करूं। अब तीन तरह के टेस्ट थे, तीनों का हम रिव्यू देखते हैं। यहाँ पे आप जाएंगे, यहाँ पे आपके पास देखिए क्या आ रहा है ध्यान से, this is my test logs, my test logs. जब आप माई टेस्ट लॉग्स पे जाते हो तो वहां से आपको कौन से टेस्ट का लॉग मिलेगा, जो आपकी टेस्ट सीरीज है, जो आपकी टेस्ट सीरीज है। ओके, तो जैसे अभी हमने टेस्ट अटेम्प्ट किया था, टेस्ट अटेम्प्ट किया था तो वो देखिए यहाँ पे आपके पास में जो 22 वाला जो टेस्ट था, सी सैट 22 हमने जैसे अभी अटेम्प्ट किया तो वहां पे उसने शो किया है कि हाँ जी आपके सेवन क्वेश्चंस करेक्ट थे, 17 आपके यहाँ पे मार्क्स आए। अगर आपको इसका रिव्यू देखना है आप यहाँ से चेक। ओके, तो यहाँ पे कौन सा है, जो आपने टेस्ट सीरीज ली हुई है उसका रिव्यू आप यहाँ से टेस्ट लॉग से चेक करो। ओके, यस, जो सेकंड है, सेकंड आप देखो तो यहाँ पे आ रहा माई टेस्ट लॉग्स, तो यहीं पे अगर हम नीचे जाते हैं एरो से तो यहाँ पे देखो अलग अलग तरह के आपके पास में टेस्ट आ रहे हैं। यहाँ पे पहला है आपका ऑनलाइन क्लास लेक्चर टेस्ट, जो आपके क्लास के लेक्चर के साथ में जो टेस्ट है, तो यहाँ पे आप ऑनलाइन क्लास लेक्चर, अब क्लास लेक्चर में हमने पाई चार्ट का अभी टेस्ट अटेम्प्ट किया था, तो ये देखो यहाँ पे ऑप्शन आ गया है कि पाई चार्ट का नौ तारीख को आपने यहाँ पे सबमिट किया अभी, ठीक है, और यहाँ पे आपने पर्टिकुलर आ गया। अगर यहीं से आपको लेक्चर पे जाना है, you can go on the lecture, review answer, आप आंसर्स को रिव्यू कर सकते हो। टेस्ट को दोबारा से आपको रिपीट करना है, in that case repeat test. Okay, तो ये कौन सा आ गया आपके पास में, जिसके अंदर आपने लेक्चर के साथ वाला टेस्ट अटेम्प्ट किया है। एंड द सेकेंड इज कि हाँ, अब मैं कहती हूँ कि हाँ मुझे जो मैंने माइक्रो कोर्स वाला जो टेस्ट था मेरा उसका रिव्यू देखना है, तो यहाँ पे क्या आ रहा है, माई सब्जेक्ट टॉपिक टेस्ट, हाँ जी टॉपिक टेस्ट लॉग। तो यहाँ पे जो आपका टॉपिक आपने लिया है उस पर्टिकुलर के लॉग्स यहाँ पे देखिए आपको दिखाई, that you can check the review. Review के अंदर क्या है, विद सॉल्यूशन पूरे का पूरा टेस्ट यहाँ पे आपके पास में शो हो जाएगा। जैसे अभी हमने टेन क्वेश्चंस का टेस्ट किया था तो वो यहाँ पे आ गया, देखिए पूरा टेन क्वेश्चन का जो आपका टेस्ट था विद सॉल्यूशन, देखिए यहाँ पे प्रॉपर सॉल्यूशन के साथ में आपका टेस्ट आपके पास में अवेलेबल। अगर आपने टेस्ट को रिपीट करना है then you can repeat the test. Okay, कोई माइनर सा यहाँ पे आपको अगर डाउट आता है in that case comment in the comments. दूसरा, जिन जिन भी स्टूडेंट्स ने रजिस्टर किया हुआ है तो ऐसा नहीं है कि अगर किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे आपको ए, कुछ नहीं मिल रहा है, जैसे फॉर एग्जांपल कुछ स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि ए, जैसे फॉर एग्जांपल उन्होंने नंबर सिस्टम का माइक्रोवर्स ले लिया है, ठीक है। अब वहाँ पे उसको दिक्कत आ रही है कोई, तो वहाँ पे आप स्टॉप होके नहीं बैठना है आपने कि हाँ अब मुझसे नहीं हो रहा तो चलो नहीं छोड़ दो जी, ठीक है। आप क्या करोगे, कमेंट सेक्शन में कमेंट करोगे, फ़ोन नंबर आप लोगों के पास अवेलेबल है, वहाँ पे आप फ़ोन कर सकते हो, ठीक है। दूसरा, आपको पास में ईमेल आईडी अवेलेबल है, आप ईमेल आईडी पे ईमेल कर सकते हो। तो आपने किसी भी तरह से कांटेक्ट करके उस पर्टिकुलर जो भी आपको इश्यू आ रहा है उस इश्यू को रिजॉल्व करना है, because you are getting so much things but you are not aware about that. Okay, तो सभी ने अगर आपको कहीं पे भी कोई भी माइनर सा डाउट आता है आपके डैशबोर्ड को समझने में, इन दैट केस आपने अपने डैशबोर्ड के अंदर से पहले तो थोड़ा सा एक्सप्लोर करोगे तो आप देखोगे कि this is very easy, user friendly platform है, आपको इजीली पूरा समझ आ जाएगा। बट फिर भी अगर कोई भी इश्यू आता है तो हमने चुप नहीं बैठना है, क्या करना है, we will try to contact. You can comment in the comment section, ठीक है, यू कैन कॉन्टैक्ट, यहाँ पे फ़ोन नंबर अवेलेबल है, आप वहाँ से कॉन्टैक्ट कर सकते हो, ईमेल आईडी अवेलेबल है, वेबसाइट पे आप जाते हो, there are so much information that from where you can contact us. So I hope सभी को क्लियर है अपना जो स्टूडेंट डैशबोर्ड है, आपका डैशबोर्ड सभी को क्लियर है। डैशबोर्ड की क्लियरिटी होनी बहुत ज़रूरी है अपने कोर्स को काफ़ी अच्छे तरीके से एसेस करने के। ओके, तो it was all for today. Today I hope you clear about your dashboard. Again yes, explore your dashboard. This is your profile, these are your courses. Okay, these are your courses, and from here you can go for the menu where you can watch all the details you find here. Done? So thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास है हमारे सुपर फाइव सीरीज में। बेस्ट ऑफ लक, बने रहिए abhimanu IAS के साथ में।